Hello guys, welcome back to my desi Chulha kitchen. Guys, आज हमने अपनी किचन में बनाया है white sauce pasta. White sauce pasta बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी होता है एंड ये खाने में भी बहुत ज़्यादा यम्मी लगता है। सो चलिए देखते हैं Pasta बनाने के लिए हमें क्या करना है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक बाउल Pasta लिया है, आप किसी भी शेप का Pasta ले सकते हैं। उसके बाद इसे 1 से 1.5 लीटर पानी में मैंने अच्छे से बॉईल कर लिया है। बॉईल करते टाइम मैंने थोड़ा सा सॉल्ट एंड 1 चम्मच ऑयल मिक्स किया था। Then 5 से 10 मिनट के लिए आपको इसे बॉईल करना है। बॉईल करने के बाद ठंडे पानी से टैप के नीचे से वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद हम Pasta को साइड में रख देंगे। Then उसके बाद हम वेजिटेबल्स कट करेंगे। वेजिटेबल्स में आप किसी भी तरह की कोई भी वेजिटेबल डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे लिया है कैरेट एंड कैप्सिकम, साथ ही मैंने लिया है थोड़ा सा गार्लिक। गार्लिक को मैंने बारीक चॉप कर लिया है। अब हम एक पैन लेंगे। पैन में मैंने यहाँ पे 2 चम्मच बटर ऐड किया है। आप बटर की जगह ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, आप ऑलिव ऑयल यूज़ कर सकते हैं। सो इस तरह से जब बटर अच्छे से मेल्ट हो जाएगा, मेल्ट होने के बाद हम इसमें डालेंगे 2 स्पून मैदा एंड मैदा और बटर को हम अभी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैदा को भूनते टाइम गैस की फ्लेम को सिम रखना है। हमें अराउंड 2 से 3 मिनट तक मैदा को इस तरह से भूनना है। 2 से 3 मिनट अच्छे से पकाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे दूध। दूध को आपको इसमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है, जिससे इसमें लम्स नहीं आएंगे। तो इस तरह से हमें थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करना है और इसे मिक्स करते जाना है। धीरे धीरे हम दूध डालते जाएंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए जाएंगे। आप इसे मिक्स करते टाइम विस्क का भी यूज़ कर सकते हैं। विस्क का यूज़ करने से इसमें लम्स नहीं पड़ते। अभी मेरे पास विस्क अवेलेबल नहीं था तो मैं इसे स्पून की हेल्प से ही मिक्स कर रही हूँ। सो गाइस, जब हम इस पूरे प्रोसेस को करेंगे तो हमारी जो गैस की फ्लेम है उसको हमें सिम पर रखना है। सिम पर रखने से क्या होगा कि हमारा जो बैटर है वो ज़्यादा हीट नहीं लेगा और जो जलेगा नहीं एंड वो ओवर कुक नहीं होगा। सो जैसे जैसे हम इसे मिक्स करते जाएंगे हमारा जो पेस्ट है वो थिक होता जाएगा। तो इस तरह से थिकनेस आने के बाद अभी हम इसमें ऐड करेंगे oregano, black pepper and red chilli. So जो भी मसाले हैं वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सो ये ऑलमोस्ट हमारा White sauce pasta बन के रेडी है। आप इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे, सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सो गाइज़, ये हमारा वाइट सॉस बन के रेडी है। अब हम इसमें Pasta ऐड करेंगे। Pasta ऐड करने के लिए सबसे पहले मैंने लिया यहाँ पर एक पैन। पैन में मैंने बटर डाला है, 1 चम्मच ऑयल मिक्स किया है। Then जब तक हमारा बटर मेल्ट नहीं होता हम लोग वेट करेंगे। बटर मेल्ट होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे गार्लिक पेस्ट। यहाँ मैंने थोड़ा सा गार्लिक लिया है, उसको अच्छे से भून लेंगे।
गार्लिक भुनने के बाद हम इसमें सब्जियां ऐड करेंगे। यहाँ मैंने सबसे पहले डाला है कैप्सिकम, कैरेट। आप इसमें जो भी सब्जी ऐड करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर कैप्सिकम एंड कैरेट ऐड किया है। Then उसके बाद हम इसे अच्छे से भून लेंगे। 2 से 3 मिनट अच्छे से पकाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे कॉलीफ्लावर। कॉलीफ्लावर को मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। I know guys, pasta में कॉलीफ्लावर नहीं आता है, बट बच्चों को खिलाने के लिए आप इसमें कुछ भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं। बच्चों को इसका टेस्ट काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। एंड अभी मैं इसमें ऑरिगेनो मिक्स कर रही हूँ और साथ में मैंने इसमें pasta मिक्स पाउडर यूज़ किया है, रेड चिली पाउडर। अभी हम इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। 1 से 2 मिनट पकाने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी वाइट सॉस। हमारी वाइट सॉस थोड़ा थिक हो गई है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से सब्जियों के साथ वाइट सॉस को मिक्स करने के बाद हम इसमें Pasta ऐड करेंगे। यहाँ मैं इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड करूँगी ताकि जो हमारी सॉस है वो थोड़ा सा पतली हो जाए। तो इस तरह से मैंने इसमें थोड़ा पानी ऐड किया है। एंड अब हम इसमें ऐड कर देंगे अपना बॉइल्ड Pasta. देखिए गाइस, हमारी जो सॉस है वो कितनी ज़्यादा यम्मी लग रही है। ये हमने अभी इसमें Pasta ऐड कर दिया। Pasta ऐड करने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे 2 से 3 मिनट फिर पकाएंगे। ये हमारा Pasta बनके रेडी है। उसके बाद आप इस पे हरा धनिया भी डाल सकते हैं या फिर आप जो भी आपके स्प्रिंग अनियंस हैं उनको चॉप करके आप वो भी ऐड कर सकते हैं। इस तरह से हमारा जो यम्मी Pasta है वो बनके रेडी है। ये बनाना बहुत ज़्यादा इजी है एंड खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है।
सो I hope आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना मत भूलना। तब तक के लिए बाय गाइस।